हेलो जी, नमस्कार, कैसे हैं आप लोग? मैं हूं गोविंद पटेल और आप देख रहे हैं Kheti ki Pathshala YouTube channel. विकास जी ने सवाल किया था जो देशी कोकड़ा, जिसको हम लोग कोकड़ो, खेक्सी, खेक्सा, कटेला जो भी आप बोलते हैं, तो इसकी खेती हम लोग कैसे करें तथा बीज से ये उत्पन्न नहीं होता तो इसके हम लोग कंद कहाँ से प्राप्त कर सकते हैं। तो विकास जी, मैं आपको बता दूं कि ये जो देशी कोकड़ा, ये जो कोकड़ो या फिर खेक्सा जो होती है, ये तो बीज से ही होती है, इसके ना कंद से भी होते हैं और बीज से भी होते हैं। तो हम लोग तो फिलहाल इसके बीज से ही बनाते हैं पौधा, और ये बहुत ही अच्छा तथा बहुत ही फ़ायदेमंद वाली फसल है, इसका बहुत अच्छा रेट मिलता है। अभी अभी मैं अगर बात करूं तो अभी अभी इसका डेढ़ सौ रुपये लगभग चल रहा था, अभी अभी थोड़ा कुछ कम हुआ है, कुछ दिन पहले इसका रेट थोड़ा सा अभी डाउन हुआ है। तो इसके मार्केट में हमको अच्छा खासा रेट मिल जाता है तथा इसको हम लोग हमको ज़्यादा मेंटेनेंस करने की भी ज़रूरत नहीं पड़ती है और इसमें बहुत कम ही डिजीज़ वगैरह आते हैं। कि मेरा वाला जो तरीका है मैं आज आपको बताता हूँ। तो हम लोग इसका बीज बनाने के लिए क्या करते हैं, तो इसको पहले हम लोग पकने देते हैं। अब ये पका हुआ फल है, हालांकि इसके बीज निकल गए हैं गए हैं तो क्या होता है कि पकने के बाद इसके बीज को हम लोग निकाल के एक ठो जगह में डाल देते हैं, छोटी सी नर्सरी टाइप से बना के उसमें हम लोग रख देते हैं। तो उसके बाद क्या होता है कि इसमें अंकुरण हो जाते हैं। अंकुरण होने के बाद हम लोग इसको साल भर के लिए छोड़ते हैं। इसमें ना लगभग फिफ्टी परसेंट मादा पौधे बनते हैं तथा फिफ्टी परसेंट नर। तो नर नर में तो फल लगता नहीं है, मादा में ही फल लगता है। तो हम लोग ने क्या करते हैं कि उसमें से लगभग लगभग पैंतालीस परसेंट जो नर होते हैं उसको हम लोग उखाड़ के फेंक देते हैं। इसके बाद जो मादा जो बचते हैं तो उसको हम लोग रखे रहते हैं हमारे वो जो क्यारी में। तो उसके बाद अगले ईयर, कहने का मतलब दूसरे साल, उसमें जब पौधे बनते हैं छोटे छोटे, उस समय हम लोग उसको निकाल के, उसमें छोटी छोटी कंद भी बन जाती है, तो उसको हम लोग निकाल के हम लोग उसको हमारे जो बाड़ी या खेत की जो मेड़ रहती है वहाँ पे हम लोग लगा देते हैं। आप भी ना विकास जी ऐसे आप करते हैं तो आप भी बिल्कुल ये जो देशी कोकड़ा का जो खेती को आप कर सकते हैं और बहुत ही फ़ायदेमंद है। तो इसको आप कहीं भी लगा सकते हैं, आपके मेड़ वगैरह कहीं पर भी आप इसको लगा सकते हैं। एक चीज़ और आपको ध्यान रखनी है, तो इसमें क्या होता है कि नर और मादा का कम्बिनेशन रखना बहुत ज़रूरी है। जैसे कि आप देख रहे हैं ये वाला जो फ्लावर, ये वाला जो है पौधा, ये इसके नर है। जैसे कि आप देखेंगे तो भी पता चल जाएगा, ये वाला उसके नर है और ये वाला उसके मादा वाला है। जैसे कि आप देख रहे हैं इसमें बहुत सारे छोटे-छोटे फल लगे हुए हैं। तो इतना ज़्यादा फल लगने का मेन रीज़न ही है कि वो एक नर इसमें रखना बहुत ही ज़रूरी हो जाता है। तो ये जो देशी कोकड़ा से संबंधित कुछ भी आपके सवाल तथा सुझाव हो तो प्लीज़ नीचे कमेंट करिएगा, और वीडियो अच्छा लगा तो लाइक करिएगा। अगर आप नए हैं तो प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब करिए और उसके बगल के बेल वाले घंटे को प्रेस कर दीजिए, जिससे कि खेती से संबंधित जब भी नया वाला वीडियो डाले तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपको मिले। तो फिर वीडियो को देखने के लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। जय भारत, जय हिंद।